धन्यवाद आपका जी, आप हमारी वीडियो पर आए हैं। आप खुश रहिए और आपके माता पिता भी बहुत खुश रहें। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।
तो आज की वीडियो में आप देखेंगे sevai का नाश्ता और इनका देखिए हम बहुत ही बढ़िया नाश्ता बनाने वाले हैं। तो अभी आ गए हैं यहाँ पे पत्ता गोभी और शिमला मिर्च, टमाटर, उसके बाद हरी मिर्च ले लिए हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले इनको धुलेंगे पानी से और जब ये अच्छे से धुल जाएंगे तब इनको हम कट करेंगे। तो अभी सबसे पहले इनको हम अच्छे से धुल लेते हैं। अभी देखिए फ्रेंड्स, हमने धुल लिया। और शिमला मिर्च के कलर देखिए, इसमें दो कलर हैं, रेड भी है और ग्रीन भी है। तो चलिए अब इनको हम इस थाली में जो है ले लिए हैं और आ गए हैं यहाँ पे कट करने के लिए। तो इनको बिल्कुल बारीक बारीक कट करना है, बहुत बड़े बड़े हमें नहीं कट करना, बिल्कुल छोटे छोटे कट करना है। शिमला मिर्च को भी और पत्ता गोभी को भी बारीक बारीक कट करना है, उसके बाद टमाटर को भी। तो चलिए फ्रेंड्स, अब चलते हैं यहाँ से बनाने के लिए। तो आ गए हैं गैस के पास और यहाँ पे हम एक बर्तन में डालेंगे सबसे पहले पानी, उसके बाद गैस को जलाएंगे। जलाने के बाद इसी पर चढ़ा देंगे और इन्हें गर्म होने देंगे। उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पे sevai लिए हैं, इनको निकालेंगे एक थाली में। तो चलिए जल्दी जल्दी से निकाल लेते हैं।
तो देखिए छोटी छोटी sevai हैं और इसी तरीके से आपको भी ले लेनी है। उसके बाद यहाँ पे पानी गर्म हो गया है तो इसमें डाल देना है और इन्हें फ्रेंड्स सिर्फ 2 मिनट पकाना है, इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। अभी देख सकते हैं, आपको हम दिखा देते हैं। ये देखिए कितने बढ़िया से उबल गए हैं। तो इन्हें छन्नी में छान लेना है। उसके बाद इनको हम थाली में रखेंगे, फैला करके रखना है।
और आपको बता दें, इन्हें बहुत ज़्यादा भी नहीं उबालना है, इतना उबालना है जितने में अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब इन्हें टेस्टी सब मसालेदार बनाना है। उसके लिए यहाँ पे डालेंगे सरसों का तेल, जीरा डालना है। दड़कने के बाद डालेंगे बारीक कटा अदरक और उसके बाद डालेंगे तीखा के हिसाब से हरी मिर्च। तो यहाँ पे आप कम ज़्यादा भी हरी मिर्च कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो इन्हें पकने के बाद इसमें डालेंगे पत्ता गोभी और बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, टमाटर डाल देना है। तो मिक्स करके इनको ढक देंगे पकने के लिए। और अभी इसमें हम डालेंगे मैगी मसाला। उसके बाद इनको भी मिला लेंगे। तो इसको भी मिक्स करके हमें 2 मिनट पका लेनी है। और जब ये बढ़िया से पक जाए तब इसमें हमें उबली हुई sevai डालना है। बस इनको क्या करना है, सिर्फ मिक्स करना है। उसके बाद लास्ट में हम डालेंगे इसमें टेस्ट के हिसाब से नमक। और जब नमक भी मिल जाए तब इसमें हम डालेंगे सॉस डालना है। तो अभी इनको हम सबसे पहले मिक्स करेंगे। मिक्स हो जाएंगे तभी आपको इसमें डालना है, क्योंकि हम सॉस को पकाएंगे नहीं। गैस को ऑफ कर देंगे। अभी देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले डालना है रेड चिली सॉस।
तो यहाँ पे हम थोड़ा सा डाल रहे हैं, आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं जैसा आपको पसंद हो। और इसके बाद जाने वाला है ग्रीन चिली सॉस, इनको भी हम थोड़ा सा डालेंगे। और टोमेटो सॉस डालना है तो इनको थोड़ा सा ज़्यादा डालना है ताकि बहुत टेस्टी बने। अभी मिक्स करना है, बढ़िया से मिला लेना है। मिलाने के बाद इनको आप एक थाली या प्लेट में निकाल लें। और आपको बता दें, आप इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। लेकिन हम इनको क्या करेंगे, बनाएंगे इसका सेवई स्टफ्ड चिल्ला। बहुत अच्छे लगते हैं खाने में, इसलिए वीडियो को आप एंड तक देखें। तो अब आपको इन्हें एक साइड में रख देना है। उसके बाद यहाँ पे ले लिए हैं खलबट्टा और इसमें काली मिर्च को कूट लेना है। gehun ke aate में नमक मिलाएंगे और इसी में कुटा हुआ काली मिर्च डाल देंगे। उसके बाद डालना है पानी, एक चम्मच ले लेंगे मिलाने के लिए। तो इस तरीके से मिला लेना है। अब इसमें पानी और डालेंगे और पानी डाल करके हमें इस तरीके से बना लेना है जितने में अच्छे से पैन पर फैल जाए। उसके बाद एक प्लेट में ले लेना है ऑयल और सबसे पहले हम पैन पर डालेंगे ऑयल। उसके बाद यहाँ पे देखिए अब इनको हम कलछुल से बनाएंगे। तो चलिए अभी ये हल्का सा गर्म हो गया है, इसी पर हम फैलाएंगे। बिल्कुल गोल गोल करके फैलाना है। देखिए कितना बढ़िया से बन जा रहा है। और ऊपर से हम डालेंगे ऑयल थोड़ा सा पकने के बाद, और इनको भी हम पकने देंगे। जब ये बढ़िया से पक जाएं तब इन्हें एक साइड से इस तरीके से निकालना है और इन्हें पलट देना है। तो देखिए अभी ये बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। अभी देखिए कितना बढ़िया पक गया है। अभी ये दोनों साइड में बहुत अच्छे से पक चुके हैं। तो यहाँ पे बीच में हमें रखना है सेवई फ्राई किया हुआ, इस तरीके से रखना है चम्मच से, और इन्हें रैप करना है। ये देखिए इस तरीके से बहुत ही आसानी से हो जाते हैं। और अब इन्हें हम प्लेट में रखेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स इसी तरीके से और भी बना लेना है। और अब ये सेवई भरवा चिल्ला बन करके रेडी है। तो चलिए आप भी बनाइएगा और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब बनाते हैं pakode. तो यहाँ पे खलबट्टे में सबसे पहले काली मिर्च को कूट लेना है। कूटने के बाद यहाँ पे आ जाते हैं बोड़ा कटा हुआ ले लिए, बारीक कटा अदरक मिलाएंगे, हरी मिर्च, उसके बाद डालेंगे इसमें पत्ता गोभी और डालना है कटा हुआ टमाटर। उसके बाद अब इसमें जाएगा यहाँ पे ये काली मिर्च कुटा हुआ, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर डालेंगे थोड़ा सा, और इसमें जाएगा नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है। अब बारी आती है इसमें गेहूं का आटा डालना है। तो इन्हें चाल करके हम ले लिए हैं और उसके बाद डालेंगे पानी, थोड़ा थोड़ा करके डालना है।
और यहाँ पे हमें थोड़ा सा बेसन भी ले लेना है ताकि और स्वादिष्ट बने। लास्ट में डालना है जीरा। तो सबको मिलाने के बाद आ जाते हैं यहाँ पे पकौड़ी को फ्राई करने के लिए। तो एक एक करके हम डालेंगे। छोटी छोटी पकौड़ियाँ बना रहे हैं। आपको बता दें हम ये मिनी पकौड़े बना रहे हैं, इसलिए बिल्कुल छोटे छोटे डाल रहे हैं। और ये दिखने में भी अच्छे लगते हैं, खाने में भी। और कुछ ही देर के बाद आप यहाँ पे देखेंगे ये पकौड़ी का कलर भी चेंज हो गया है और ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो इन्हें हम छन्नी से छान करके निकालेंगे और इसी तरीके से हम और भी पकौड़े को फ्राई करेंगे। जब ये फ्राई हो जाएंगे तो चलिए अब आपको तोड़ के भी दिखा देते हैं।
और ये चटनी के साथ बहुत ही अच्छे लगते हैं।